नमस्कार, जोहार एंड जय हिंद दोस्तों, मैं योगेश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं खोरठा के इस सेशन में। और खोरठा के इस सेशन में हम लोग आज व्याकरण को देखेंगे। व्याकरण क्यों इम्पोर्टेंट है यह बताने की आवश्यकता नहीं है, फिर भी जान लें कि किसी भी भाषा को समझने के लिए उसके व्याकरण को समझना बहुत ही आवश्यक है। दोस्तों, खोरठा व्याकरण में वर्ण व्यवस्था, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, कारक, लिंग, इन सभी चीज़ों को एक बार मैं पढ़ा चुका हूँ और आप लोगों की मांग पर फिर से इसका नया प्रारूप जो कि आपके JSSC CGL के अधीन है और इम्पोर्टेंट है, तो उस सेक्शन को फिर से करने जा रहा हूँ। और जो ये इम्पोर्टेंट सेक्शन है, इस सेक्शन में आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि पूरे वीडियो को देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा। अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक बटन को दबा दीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा। कई लोगों का कंप्लेन मैं देख रहा हूँ, उन लोगों का कंप्लेन ये है कि सर समझ नहीं आ रहा है, बार बार देख रहा हूँ फिर भी क्या होता है, डिलीट हो जा रहा है। तो उसका सबसे प्रमुख कारण है कि आपने व्याकरण को नहीं पढ़ा है। अगर आप ढंग से व्याकरण को पकड़ लेंगे तो आपका जो वो प्रॉब्लम है वो सॉर्ट आउट हो जाएगा। मैं कमेंट पे देख रहा था तो कुछ कैंडिडेट्स ऐसा लिख रहे हैं कि सर जो बार बार पढ़ रहे हैं फिर भी क्या हो रहा है, समझ में नहीं आ रहा है, ऐसी स्थिति में क्या करें। तो ऐसी स्थिति में दोस्त एक ही काम करना है आपको, व्याकरण सेक्शन पर पकड़ बनाइए, क्योंकि व्याकरण सेक्शन पर जैसे ही पकड़ बनाइएगा आपका उधर का सेक्शन बहुत ही ज़्यादा आसान लगने लगेगा। तो व्याकरण सेक्शन में आज हम लोग देखते हैं समास को, और यहाँ से प्रश्न पूछे जाने की संभावना बहुत ही ज़्यादा है। खास करके तत्पुरुष समास जो है, समास का भेद में वहाँ से इतने ज़्यादा प्रश्न आते हैं कि आप अन्य जो व्याकरण के टॉपिक्स है उनसे कहीं ज़्यादा प्रश्न आते हैं वहाँ से। तो आज चलते हैं हम लोग और देखते हैं खोरठा में समास को। सबसे पहले तो परिभाषा को देख लेंगे, यानी कि परिभाषा क्या है समास की, परिभाषा को देख लेते हैं। इसके बाद एक एक करके उनके भेदों को देखते जाएंगे। आप लोगों को मैं बता दूं कि खोरठा व्याकरण का सेक्शन अब चालू हो चुका है और उधर जो भी छूटे हुए हैं एक आध टॉपिक, तो वो सारे भी साथ साथ में चलेंगे। तो यहाँ पर देखें समास की परिभाषा क्या होती है। समास माने हवा है संक्षेप, छोट खाट रूप।
समास का अर्थ क्या होता है? संक्षेप या छोटा खाटा, मतलब भी छोटा होता है, छोट खाट रूप। तो छोट खाट रूप किसका? तो शब्दों का। वैसे शब्द जिन शब्दों में कारक के विभक्ति लगे होते हैं या बड़े शब्द होते हैं तो उन्हें क्या करते हैं? छोट खाट के रूप में प्रयोग करते हैं, इसलिए उसे हम लोग समास के अधीन रखते हैं। यहाँ पर कहा गया है दू मतलब दो, दू बा दू से बेसी, दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक, दू बा दू से बेसी शब्द जखन आपन कारक तारक चिन्हा गुला, कारक या अन्य चिन्हा गुला छोड़ के कुछ छोट रूप बना ले है, छोड़ के कुछ छोटा रूप बना लेता है। जब छोटा रूप बना लेता है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? समास कहते हैं। मतलब क्या हुआ? दो या दो से अधिक स्वतंत्र पदों के मेल से शब्द बनाने की प्रवृत्ति खोरठा में भी पाई जाती है और इस प्रवृत्ति को व्याकरण में समास के नाम से जाना जाता है। यानी कि दो शब्द जो छोट मोट शब्द है दोनों को मिल के एक शब्द अगर बना लिया जाता है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? समास कहते हैं। यानी कि सामंजस्य कहते हैं या सामंजन कह सकते हैं। सामंजन, दो या दो से अधिक शब्द क्या हुआ, कुछ चिन्ह को लेके आया और आपस में मिल गया और उस प्रकार से जो है ना एक अलग प्रकार का शब्द बन जाता है और उसे हम लोग क्या कहते हैं? समास कहते हैं। कई बार ऐसे होते हैं कि उसका अर्थ भी अलग हो जाता है, समास में उसका अर्थ भी अलग हो जाता है। तो यहाँ पर खोरठा में भी वही चीजें हैं, जैसे कि पन सोखा हो गया, इस टाइप के जो चीजें हैं वो यहाँ पर भी लागू होते हैं। तो hindi व्याकरण और खोरठा व्याकरण में यहाँ पर कुछ समानता होती है। यहाँ पर कहते परतर परतर अहुना तहुना गुलेन के तरी सदानी समासक ढेरे व्यवहार मिला है। अगर इस टाइप से देखेंगे तो बहुत ज्यादा समास का व्यवहार जो है यहाँ पर खोरठा में आपको देखने को मिल जाता है। तो इन्हीं सभी चीजों को लेके हम लोग आज के सेशन में करेंगे और पूरे क्लास के दौरान हम लोग इसके सभी पदों को देखेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट है इसके भेद। यहाँ पर समास के अलग अलग राइटर्स अलग अलग भेद बताए हैं। आपके यहाँ पर जो दिए गए हैं इसमें छह भेद हैं और हम लोग छह भेदों का चर्चा करेंगे। कई किताबों में सात भेद भी दिए गए हैं। सात भेद अगर रहेंगे तो साथ में यहाँ पर एक और समास जुड़ जाएगा जिसका नाम है नई समास। क्या नाम है? नई समास। लेकिन यह समास जो है यह सभी किताबों में नहीं है। नई समास ये hindi में है आपका, लेकिन खोरठा में नहीं है। तो हम लोग उसको लेंथी नहीं करेंगे और हम लोगों को जो इम्पोर्टेंट रूप से जो आपके सामने है उसी को हम लोग चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला हम लोग देखेंगे तत्पुरुष समास। यहाँ पर क्या कहा जाता है? बहुव्रीहि समास, अव्ययी भाव समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास और द्वंद्व समास। इतने समासों की हम लोग आज के सेशन में चर्चा करेंगे। रिक्वेस्ट है कि अगर आप खोरठा भाषा के साथ अगर जाना चाहते हैं, सौ प्रश्न का जवाब देना चाहते हैं, तो सौ प्रश्नों के जवाब देने के लिए आपको सौ प्रश्नों में से तीस प्रश्न जो है, तीस से तैंतीस प्रश्न जो है वह आपके व्याकरण सेक्शन से आएंगे, व्याकरण सेक्शन से आएंगे। और व्याकरण सेक्शन आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा अंकदायी सेक्शन है। कई लोग गीत संगीत और कहानियों पर ही आधारित क्लासेस चला रहे हैं, तो आप लोगों को वहाँ से बचना चाहिए। और व्याकरण सेक्शन में जहाँ पर आप लोगों को सबसे ज़्यादा आसानी से नंबर उठेंगे उस सेक्शन को करना चाहिए। तो आइए आज हम लोग देख लेते हैं समास के सभी भेदों को एक एक करके। तत्पुरुष समास थोड़ा बड़ा है, बड़ा होता है यह, और इससे सर्वाधिक प्रश्न आते हैं, सर्वाधिक प्रश्न यहाँ से आते हैं, सर्वाधिक प्रश्न, और सर्वाधिक यहाँ पर लोग फंसते भी हैं। सबसे ज़्यादा प्रश्न भी यहाँ से पूछे जाते हैं और सबसे ज़्यादा फंसने का चांसेस भी यहीं पर है। बाकी के समास hindi के समास के जैसे चलती है, और जब hindi के जैसा ही चलता है तो आप आसानी से उसको क्या करते हैं, पकड़ सकते हैं। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लम एरिया है और इस प्रॉब्लम एरिया को हम लोग एकदम आसान भाषाओं में डील कर लेंगे और समझ लेंगे कि इस प्रॉब्लम का सॉर्ट आउट कैसे किया जा सकता है। तो तत्पुरुष समास को देखते हैं। इसे तत्पुरुष समास कहते हैं hindi में भी, और खोरठा में कहीं कहीं पेछवाड़ी समास भी लिखा हुआ रहता है। पेछवाड़ी समास का मतलब क्या होता है? तो तत्पुरुष समास में पेछवाड़ी समास का मतलब होता है ऐसा समास या ऐसा समासिक पद जकर पिछला भाग टाइ बेसी मुख्य रहा है, यानी कि पहला भाग गौण रहेगा, यानी कि पहला भाग गौण, पहला भाग जो है वह नहीं के बराबर और दूसरा भाग प्रधान रहेगा, दूसरा भाग जो है वह इंपॉर्टेंट रहेगा, यानी कि ऐसे शब्द जिसमें दूसरा भाग जो है ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। एग्जाम्पल कर, पर अगर देखेंगे तो घर जमैया, यहाँ पर देखिए घर जमैया, घर जमैया जो खोरठा के शब्द है या घर जमाई hindi में इसको कहते हैं, तो इसमें कौन सा पद प्रमुख है? तो इसमें प्रमुख पद जो है घर प्लस जमाई, तो इसमें जमाई शब्द जो है यह प्रमुख है और यहाँ पर जो पहला भाग है वह गौण, पहला पद जो है वह गौण पद होता है। यानी कि वैसे समासिक पद, वैसे समासिक पद जिसका पहला पद गौण तथा दूसरा पद प्रधान हो। इंपॉर्टेंस कहाँ है? दूसरे पद पे, दूसरे पद पर इंपॉर्टेंट है, यानी कि दूसरे पद जो है वह ज्यादा प्रमुखता से आपको नजर आएगा। ऐसे शब्दों को हम लोग क्या कहेंगे? आपका तत्पुरुष समास या पेछुआड़ी समास। कहीं कहीं अगर आप लोगों को ऑप्शन में कभी आ जाए पेछुआड़ी समास, तो वैसा कौन सा समास ऐसा है जिसमें पहला पद गौण रहता है और दूसरा पद प्रमुख रहता है, तब आपको ऑप्शन में अगर पेछुआड़ी समास लिखा हुआ हो तो आप पेछुआड़ी समास को भी टिक मारेंगे। वहां पर तत्पुरुष समास खोजने की आपको आवश्यकता नहीं है, वहां पर आप इसको खोजेंगे। जैसे घर मोहड़ी, घर जमाई, निन्मन मुहा, गुमन मुहा, इसमें सारे में मुहा शब्द जो है अंतिम वह प्रमुख है, यहाँ भी ये प्रमुख है, जमाई जो है ये प्रमुख है, मोहड़ी जो है यह प्रमुख है। तो जिसका अंतिम पद प्रमुख होगा तो उसको हम लोग कहेंगे तत्पुरुष समास। लेकिन इस समास के साथ एक और भी इंपॉर्टेंट चीज है, जैसे कि हम लोग जानते हैं इसका नियम जो है, इसका नियम क्या कहता है सो जानिए। तत्पुरुष समास में पहला पद विशेषज्ञ की तरह होता है, इसलिए इस शब्द के साथ कारक की विभक्ति जुड़ेगी। मैंने कारक पढ़ा दिया है, कारक की विभक्ति, कारक की विभक्ति, कारक की विभक्ति यहां पर जुड़ा हुआ रहेगा, जान लीजिए। कोई अगर तोड़िएगा आप उन शब्दों को तो आपको कारक की विभक्ति नजर आ जाएगी तत्पुरुष समास में। इसलिए तत्पुरुष समास बहुत ही ज्यादा प्रमुख है और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहां पर कारक की विभक्तियां लगी हुई रहती है, इसलिए कारक की विभक्तियों के आधार पर इसे हम लोग अलग-अलग भागों में बांट सकते हैं, अलग-अलग भागों में बांट सकते हैं। यानी कि वे जो कारक हैं, जितने कारक हैं जिनमें विभक्तियां हैं, उतनी तत्पुरुष समास हो सकते हैं खोरठा में। तो उतने तत्पुरुष समास होंगे तो वैसी स्थिति में आपको सभी को तो पढ़ना होगा। लगेगा आपको कि सर बहुत ज्यादा पढ़ा दे रहे हैं, ऐसा नहीं है, क्योंकि आपके जो दावे हैं, मैंने जो दावा किया है कि आपके एक भी प्रश्न नहीं छूटेंगे, तो यूं ही तो नहीं किया है। आपसे ज्यादा मेहनत तो मैं कर रहा हूं, आपके लिए मैं भी लगा हुआ हूं। आप जब पद पे जाएंगे तो एक बार जरूर याद करेंगे कि YogeshSir ने पढ़ाया था जो क्वेश्चन हमने अभी डील किया। तो इसमें सबसे पहले होता है प्रथम तत्पुरुष, इसलिए नहीं होता है, क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कारक अगर पढ़े होंगे तो कर्ता जो है उसकी कोई विभक्ति नहीं होती है। तो यहां पर प्रारंभ करते हैं हम द्वितीय तत्पुरुष से।
इसमें कर्म कारक की विभक्ति लगती है। द्वितीय तत्पुरुष में किसकी विभक्ति लगेगी? कर्म कारक की विभक्ति। एग्जाम्पल्स को देखेंगे तो आपको समझ है, जिसमें इसमें होता है पैन सोखा। एग्जाम्पल में अगर देखेंगे तो पैन सोखा, पानी के सोखनिहार, यानी कि पानी को सोखने वाला, पानी को सोखने वाला, यहां पर पानी को सोखने वाला, तो इसको बोलेंगे हम लोग क्या? पैन सोखा। नेक्स्ट माइट काटा, माटी को काटने वाला जो लेबर होता है, माटी काटे वाला, माटी काटे वाला, काटे वाला, तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग? मट काटा। यहां पर माटी को काटने वाला, मिट्टी प्रमुख नहीं है, काटने वाला प्रमुख है, मिट्टी प्रमुख नहीं है, प्रमुख क्या है? उसको काटने वाला। और अगर उसको काटने वाला प्रमुख है तो यह क्या आ जाएगा आपका? तत्पुरुष समास में। इसके साथ में केस जो है वह विभक्ति जुड़ा है या कोज है, इसमें जो विभक्ति जुड़ा हुआ है तो वह कर्म कारक का विभक्ति है। इसलिए यहां पर आपको समझना होगा कि यह क्या है, द्वितीय तत्पुरुष है। तो द्वितीय तत्पुरुष को आपने समझ लिया होगा, और अगर नहीं समझे हैं तो कमेंट से बताएंगे हमें कि क्या प्रॉब्लम हो रही है। दूसरा आ रहा है उसके बाद तृतीय तत्पुरुष। इसके प्रथम पद में कर्म कारक की विभक्ति लगी होती है, जिसमें ई, ए, आ, जर इस टाइप की जो विभक्ति है यह लगी रहेगी, तो वह जान लीजिए कि वह तृतीय तत्पुरुष है। यानी कि द्वितीय तत्पुरुष में कर्ता नहीं कर्म का, तृतीय तत्पुरुष में कर्म का, कर्म का विभक्ति लगेगा। तो कर्म की विभक्ति में यहां पर देखिए ढेंकी कूटा, ढेंकी के कूटल या ढेंकिए कूटल। ढेंकी देखे हैं आप लोग? पहले के जमाना में मशीन नहीं हुआ करते थे, उस समय क्या होता था, लकड़ी का ढेंकी होता था और उसी लकड़ी का ढेंकी से चावल मतलब धान को कूट के चावल निकाला जाता था, चावल को कूट के उसका डस्ट बनाया जाता था या सत्तू बनाया जाता था या आटा बनाया जाता था, तो वो ढेंकी होता था। तो ढेंकी का कूटल, तो ढेंकी कूटल, इसको बोलते हैं ढेंकी कूटल। मौद माताल, मौदे माताल, दारू पी के, दारू पी के डांस करने वाला, दारू पियक्कड़। पहला यहां पर भी देखे दारू का पीने वाला। नेक्स्ट है नींद मतू, नींदे मातल, इतना नींद लगा हुआ है, रात कई रात से जागा हुआ है, नींद में मातल है, तो उसको बोलते हैं नींदे मातल। रोद जरा मतलब धूप से, जो धूप है उससे उसको जल गया है तो धूप जरा हो गया, रोदे जरल। बजर मोरा, बजर गिरना, बजर गिरना बोलते हैं जिसमें वज्रपात के दौरान, वज्रपात के दौरान, वज्रपात के दौरान जो है वह उसको शिकार हो जाता है, तो उसको बोलते हैं हम लोग क्या, बजर मोरल, यानी कि वज्रपात का शिकार हुआ आदमी। यहां पर देखेंगे आप तो आपको क्लियर पता चल जाएगा, इसमें कर्म कारक की जो है विभक्ति लगी हुई है और उसी विभक्ति को विग्रह करते हैं तो आपके सामने आती है। तो इस प्रकार से आप समझेंगे तृतीय तत्पुरुष को, और तृतीय तत्पुरुष में आप ये सब देखते हैं। चतुर्थी तत्पुरुष में आप क्या देखते हैं सो देखिए, इसकी प्रथम पद पर कारक की चतुर्थी यानी कि लेल, लाई, लागिन, खातिर ये विभक्ति लगी हुई रहती है। तब आप समझ जाइएगा कि यह क्या है, चतुर्थी तत्पुरुष है। जैसे कि डहर खर्च, डहर खर्च कौन देता है, बच्चों को माँ बाप देते हैं ना कि कहीं जा रहे हो तो पॉकेट में पचास रुपया डाल दिया, अरे रास्ता में कुछ खा लेना, तो वो हुआ आपका डहर खर्च। तो यहाँ पर डहर के लागिन खतन या रास्ते में, या रास्ते में खर्च करने वाली, खर्च करने के लिए, खर्च करने के लिए मतलब डहर खर्च, तो रास्ते में खर्च करने के, देशभक्ति, देश के लिए भक्ति या देश के लागिन भक्ति। दंड सिकरी, डाणा लागिन सिकड़ी, दंड सिकड़ी किसको बोलते हैं, इसको कमरधनी बोलते हैं, इसी को दंड सिकड़ी भी बोलते हैं। नेक्स्ट मांग टीका, माथा में जो लगाती है महिलाएं, मांग टीका, मांगे लागिन टीका। बाजू बंद जो हाथों में लगता है तो बाजू लागिन बंद। बद जोबरा, बांधक लागिन जोबरा। इसी में कनवाली आ जाएगा, इसी में हथकड़ी आ जाएगा, इसी में हथ बोझा आ जाएगा, मंझडाग इसी में आ जाएगा। तो इस प्रकार के शब्द आएंगे कहां पर, तो आपका चतुर्थी तत्पुरुष में। चतुर्थी तत्पुरुष को भी जानना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट सेक्शन देखते हैं तो आपका आता है पंचमी तत्पुरुष। तत्पुरुष यहां कर लेंगे। इसके प्रथम पद में आपादान कारक की ले विभक्ति लगी होती है। या ले का मतलब यहां पर क्या होता है, से जुदाई, से जुदाई, यानी कि किसी चीज से अलग होने की यहां पर प्रवृत्ति आपको इन शब्दों में दिखाई देगी। अगर किसी से अलग होने की प्रवृत्ति इन शब्दों में अगर दिखाई देती है तो आप जान लीजिए यह कौन सा है, तो यह पंचमी तत्पुरुष में आता है। इतने तोड़ के अगर प्रश्न आ जाते हैं तब भी आपके नहीं छूटने चाहिए, क्योंकि यहाँ पर तत्पुरुष समास के अंतर्गत ही है, तो ये सारे तत्पुरुष में तो होंगे ही, और कहीं पर अंदर से क्वेश्चंस घुसा दिए, क्योंकि आजकल की परीक्षाओं का मूल उद्देश्य आपका ज्ञान को पढ़ना नहीं है, आपको छांटना है। तो अगर इतने अंदर से क्वेश्चन पूछे तब भी आपके प्रश्न नहीं छूटने चाहिए, ऐसी हम लोग जो है ना व्यवस्था करते हैं। इसमें क्या है, दूध कट्टा, दूध ले कटल, यानी कि वैसा जो दूध पीना छोड़ दिया है। अलग डिहा, अलग है जे डीह ले, मतलब जो सभी गांवों से अलग है। डहर छाड़ा, रास्ता छोड़ने वाला, रास्ता से छूटने वाला। यहाँ पर बहुत सारे शब्द ऐसे हैं जिसका प्रयोग हम लोग करते हैं। डहर छाड़ा मतलब रास्ता से छूटा, भटकल हो, जिसको बोलते हैं भटकल फकीर। भटकल फकीर वो रास्ते में चलने वाला फकीर नहीं है, वो अलग अपना रास्ता चुन लिया है। डहर छूटा, डहर छूटा उसको बोलते हैं जिसका गांव घर छूट गया है। बोलते हैं ना कि कभी क-, जब मेहमान घर जाते हैं बहुत दिनों के बाद, तो अरे तोर तो डहर छूटा भई गल हो हिया, तो तो आप काहे अभी, तो आजकल ससुराल भई गलो हो, बहन घर काहे अभी, इस टाइप का जो शब्द होता है, तुम तो रास्ता ही भूल गए हो, तो वो हुआ डहर छूटा, तो यहाँ पर आएगा। नींद टूटा, नींद ले टूटल, आधा नींद से जगा दिया तो हो गया नींद टूटा, यानी कि आधा अधूरा नींद में सोए हुए थे, अनमने ढंग से उठ के आए हैं, तो उसको कहते हैं हम लोग नींद टूटा। नेक्स्ट दूध काटा, दूध छूट गया उसका, यानी कि कई बार गाय का दूध छूट जाता है तो बोलते हैं इस प्रकार से लोग कि इसका अब दूध छुट्टा हो गया है, ये गाय का दूध अब नहीं दे रही है। तो इस प्रकार के शब्द आपका पंचमी तत्पुरुष में आ जाते हैं। नेक्स्ट है आपका पंचमी के बाद षष्ठी तत्पुरुष। संबंध कारक का इसमें संबंध होता है, यानी कि उसके प्रथम पद में संबंध कारक की विभक्ति, और संबंध कारक की विभक्ति क्या है, क लगी होती है, तो जान लीजिए कि वह जो है षष्ठी तत्पुरुष के अंतर्गत आ जाती है। और षष्ठी तत्पुरुष में जैसे हम लोग विग्रह करेंगे तो उसका जो क जो है वह स्पष्ट आ जाएगा। जैसे हाड़ी सार, हानि सार, तो हाड़िक सार यानी कि साला जो भी, बमन डिहा ब्राह्मण गांव, दंड सिकरी डाड़ा का सिकरी, गंगा जल गंगा पानी, बौन मानुष बोनेक मानुष, देवघर देवक घर, ननिहार नानिक घर। तो यहाँ पर कई चीज है जो रिलेशन को बताता है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको नजर आ जाएगा, आपको रिलेशन यहाँ पर नजर आ जाएगा। जैसे नानी घर, नानी घर तो नानी घर, देवघर देवताओं का घर, जैसे कि गंगा जल, गंगा पानी तो गंगा जल हो गया। इस प्रकार के शब्द आपका संबंध को बताते हैं, और संबंध जो है वह तत्पुरुष में आता है, तो यह आपका आ जाए किसमें, पेचवाड़ी समास के अंतर्गत षष्ठी तत्पुरुष में। नेक्स्ट देखते हैं सप्तमी तत्पुरुष।
सप्तमी तत्पुरुष अधिकरण कारक का है। इसमें तीन जो है यह विभक्ति रहती है शब्दों के साथ में। क्या? तो जिसके प्रथम पद में अधिकरण शब्द कारक का विभक्ति लगेगा तो वह जान लीजिएगा कि वह किस में आ रहा है, तो सप्तमी तत्पुरुष समास में आ रहा है। दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शेयर करेंगे वैसे कैंडिडेट के साथ जो नहीं पढ़ पा रहे हैं। यहां पर देखेंगे पतलुका, पाते लुकाइल, ए लगा हुआ है। गाछ पाका, गाछे पाकल। घर ढुकी, घरे ढुकेक। घर बैसू, घरे बैठल। गढ़ बांध, गढ़ में बांध। तो सभी चीजें जो है आपको कहां से दिख रहा है? अधिकरण से। अधिकरण से के लिए, का के लिए जो होता है उसमें, तो अधिकरण से यहां पर दिख रहा है। तो पतलुका किसको बोलते हैं? जो पत्ता में लुकाया हुआ। गांव में देखिएगा तो आम अगर नहीं दिखता है, आम का पेड़ में आम अगर नहीं दिखेगा तो बोलेगा अरे ये गछवा लुक लुकानी लगो, पतलुका आम एकर में रहा है, देखे तो ना लेकिन हौ आम। तो एकरा जे हो ना देख झाड़ के डरिया हिलेबे तो आमवा गिर जीतो। तो ऐसन में की हो, तो ई पतलुका आम लगो। तो पतलुका आम कहने का मतलब है कि आप किस पर बात कर रहे हैं? सप्तमी तत्पुरुष पर बात कर रहे हैं, और इसमें अधिकरण का जो है वह जो विभक्ति है वह लगा हुआ है। घर घुड़की करते हैं, घर डूब के, घर बैसू। कोई आदमी ऐसा है जो कि हमेशा आपके घर में आके बैठल रहेगा, उसको काम धाम नहीं, गप कर रहा है एन बैन सैन, तो आदमी क्या कहता है, उसको देख के भागने लगता है, कहता है, अरे ये आदमिया के काम धाम ना है, इस साला घर बैसू लागो, यानी कि घरे बैठल रहतो और जखनी जीवे तखनी चाटे लगतो दिमाग। तो एकर से तनी सुन दूरे रहिए, काहे कि ई दिमाग चाटू आदमी हो, तो ओकर से दूर रहे हो। नेक्स्ट देखते हैं अगड़ाही समास, यानी कि बहुव्रीहि समास। यहां पर बहुव्रीहि समास का कहने का मतलब है कि दूसरा नंबर, जो दूसरा पॉइंट है आपका बहुव्रीहि समास। तो बहुव्रीहि समास का बहुत ही जबरदस्त मीनिंग होता है hindi में, और hindi में इसका मीनिंग बड़ा ही जबरदस्त होता है बहुव्रीहि समास का। कैसे कहते हैं, जहां दो पद मिलकर और दोनों पदों का अर्थ जो है वह तीसरे पद पर चला जाता है, यानी कि दोनों पदों का अर्थ जो है वह किसी और पद को निर्मित कर देता है, यानी कि दो पदों को मिल के बना है और ये क्या करते हैं, तीसरे पद को और इंगित करते हैं। यहां पर देखिए क्या कहते हैं, ई समासक कोनो पद जोरगर न रहे और सभे मिलके एगो दोसर आड़ अर्थक इंगित करे।
मतलब इस समास का दोनों पद का दोनों पद इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जब दोनों मिल जाएगा तो एक अलग अर्थ डेवलप करता है। यानी कि बहुव्रीहि समास जहां दो पद मिलकर दोनों पदों से अलग तीसरे अर्थ का बोध करता है, यानी कि तीसरा अर्थ को लेता है तब जाके उसको पूरा होता है। यानी कि आपको बहुत ही ज्यादा इसमें फोकस देखना होगा और देना होगा। इसका जो बहुव्रीहि समास का जो उदाहरण है उस उदाहरण को आपको बहुत बढ़िया से देखना होगा। दो पद मिलके तीसरे पद की ओर इंगित करता, जैसे चौरबाती, चौरबाती इसका अर्थ होता है टॉर्च। तो इसको कैसे दिखाया गया है? चोर के द्वारा उपयोग की जाने वाली बत्ती रात में, ठीक है। इसी तरह से कहते हैं तीन मुड़िया। तीन मुड़िया का अर्थ होता है बूढ़ा, लेकिन यहां तीन मुड़िया अगर बोलेंगे ऐसे ऐसे अगर तीन मुड़िया लिखल रहेगा, तीन मुड़िया, तब फिर चेंज हो जाएगा, ये हो जाएगा द्विगु समास में, जहां पर गिनती वाचक आता है। यहां पर तीन मुड़िया मतलब होता है बूढ़ा आदमी, तीन मुड़िया का मतलब होता है बूढ़ा आदमी। यहां ध्यान रखेंगे इस बात को, तो मैं दीर्घी रहेगा तब द्विगु समास में, और तय रसी रहेगा तब आपका किसमें, बहुव्रीहि समास में। पेचवाड़ी देखें, ये अगड़ाही है, तो पेचवाड़ी नहीं, ये अगड़ाही है, अड़गाही, तो अड़गाही में अड़गाही जैसा होता है। ऐसे कैसे बोलते हैं इसको तीन मुड़िया, पहले ये भी समझ लीजिए। पहला तो एक माथा है, और माथा चूंकि उस बुढ़ापा में लड़क जाता है और घुटना में आके उसका माथा ऐसे करके चिपक के घुटना के साथ बैठल रहता आदमी, तो घुटना दो गो दो मुड़ी हो गया और एगो बीच वाला तीन मुड़ी हो गया, इसलिए इसको बोलते हैं तीन मुड़िया, तीन माथा जैसा। इंद्रधनुष, पानी जोड़ सोखा, इसको बोलते हैं पैन सोखा, तो इसका अर्थ होता है इंद्रधनुष। खपर पोड़ा एक खास किस्म का पीठा होता है जिसको खपरा में बनाया जाता है, यानी कि लकड़ी का, जिसको हम लोग पनिस्का पीठा भी बोलते हैं, तो खपर पोड़ा पीठा होता है। उसके बाद है गेड़ गवारी। गेड़ गवारी एक शब्द नहीं है, लेकिन जिसका बहुत ज्यादा पैर रहता है उस प्रकार का आप जीव देखे होंगे, ऐसे जीव रहता है, बहुत ज्यादा पैर रहता है उसका, तो उसको बोलते क्या, गेड़ गवारी। हम लोग गांव में उसको बोलते गोजर, जिसका बहुत ज्यादा पैर रहता है। नेक्स्ट है तराही खांची। तराही खांची किसको बोलते हैं? तराही खांची वो खांची है जिसमें धान नापा जाता है। कटाही खांची, एक काठ धान रहेगा। तराही खांची तेरह पैला धान रहेगा, तो उसको तराही खांची कहते हैं। क्या है यह अर्थ जो है अलग जगह में चला जाता है, तो अगर अर्थ अलग जगह में चला गया तो वह क्या होगा, अड़गाही समास। पतपड़वा, बड़ा ही जबरदस्त यहाँ पर झारखंड का एक फूड है पतपोड़वा, और खास करके बरसात के सीजन में पतपोड़वा खाने का एक अलग मजा है। अभी हाल फिलहाल में हम लोगों ने एक वीडियो देखा था जिसमें झारखंड के किस क्षेत्र के बारे में बात की गई थी और वहाँ पर पतपोड़वा खाने के लिए लोग बहुत दूर दूर से जाते हैं। इसमें क्या होता है, चिकन चिकन का पतपोड़वा वहाँ पर होता है। तो इसमें नॉर्मली हम लोग खुखड़ी का पतपोड़वा हम लोग तो खाए हैं। ये क्या होता है, दोनों तरफ से पत्ता को टीप के उस बीच में मटेरियल को डाल के उसको आग में डाल दिया जाता है। धीरे धीरे पत्ता जलता है और पत्ता के साथ साथ में अंदर वाला जो पार्ट है वह भी पक जाता है, तो उसको बोलते हैं हम लोग पतपड़वा। गोरखी, गोरखिया कौन सी, जो गाय बैल को चराने वाला होता है उसको गोरखिया बोलते हैं। गोपाल, इस टाइप का शब्द, गो को पालने वाला गोपाल, गोपालक कौन, तो श्री कृष्ण। तो इस प्रकार से आपका यहाँ पर जवाब होगा बहुव्रीहि समास में। लाक्षणिक इसका क्या है, लाक्षणिक इसका रूढ़ होता है और ये जो है ना बोध कराते हैं किसी थर्ड पर, यानी कि रूढ़ शब्द का है यहाँ पर बात हो रही है। नेक्स्ट है एक अव्ययी समास। अव्ययी समास या अव्ययक समास, अव्ययी भाव समास। बड़ा ही मजेदार है समास का भी चैप्टर, लेकिन आप लोग थोड़ा बोरिंग हो जाते हैं। कहानी सुनने में अच्छा लगता है, गीत सुनने में अच्छा लगता है, तो तैंतीस नंबर भूल जाइए। और तैंतीस नंबर भूल, तैंतीस क्वेश्चन भूलने का मतलब है आपका रिजल्ट नहीं होना। तो यहाँ पर देखें, ऐसन समास जे अव्ययी लेके बने हैं, यानी कि अव्ययी समास में दूसरा पद अव्यय न होते हुए भी पहले पद के अव्यय होने के कारण समस्त पद क्या होता है, अव्यय बन जाता है। इसलिए इस समास को अव्ययी समास कहते हैं या अव्ययी भाव समास कहते हैं। अव्ययी भाव समास कहने का मतलब है दोनों पद मिलके एक तीसरा पद जो भी बनता है वह क्या होता है, अव्यय हो जाता है। जरूरी नहीं है कि उसका पहला पद अव्यय हो या दूसरा पद अव्यय हो, लेकिन जब कंप्लीट होता है तब वह अव्यय बन जाता है, तब इसको हम लोग कहते हैं अव्ययी भाव समास। इसका एक एग्जाम्पल देखें, भेंठर, बेगांव, अनखाय, करे करे, धीरे धीरे, करे करे मतलब धीरे धीरे, पैथाव, गरजुइत, घने घन, सगर घरी, सारा बच्छर, घेचा भर, घने घनेर, कले कल। इसमें से कई शब्द ऐसे हैं जिसका अर्थ आपको नहीं पता होगा और कई शब्द ऐसे हैं जिसका आपको पता होगा। फिर भी मैं कुछ शब्दों को बता देता हूं। जैसे कि घेंचा भर, यानी कि गर्दन भर पानी अगर आ गया तो उसको बोलते हैं घेंचा भर। घरे घने, धीरे धीरे या बार बार पूछना। कले कल मतलब पानी का बह रहा है, कल कल वो वाला नहीं, यहाँ पर कले कल मतलब धीरे धीरे, ठीक है। उसी प्रकार पैत थाव, प्रत्येक थोड़ा दूर के बाद में रुक जाना। घने घने, तुरंत तुरंत। सगर घड़ी, एवरी टाइम, सगर घड़ी मतलब एवरी टाइम। सारा बच्छर पर एकदम गोटे बच्छर तुम परेशान करके रखा है, सारा बच्छर। तो यह हो गया आपका अव्ययी भाव समास के अधीन आ जाता है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है, चौथा कर्मधारय समास। और कर्मधारय समास को अगर hindi में अगर बात करेंगे कर्मधारय समास में, तो इसमें क्या आता है, पटतरिया समास बा एक पूछिया समास इसको कहते हैं। इसमें समासिक रूप और गुण तुलना बा पड़तर देखल जाहे और ई समासिक पद गुलक कारक के समाने रहे है, से ले एकरा एक पूछियो कहल जाहे। यहाँ पर उपमान वाचक या समानाधिकार वाचक कहल जाए पारे एकरा। ककरा तो कर्मधारय समास के। कर्मधारय समास में अगर hindi में अगर आप देखेंगे तो hindi में कर्मधारय समास में मुख्य रूप से को क्या होता है, विशेषण, क्या होता है, विशेषण और विशेष्य की बात किया जाता है। hindi पढ़े होंगे आप लोग तो समझ पाइएगा। विशेषण और विशेष्य की बात की जाती है और दोनों पदों के बीच में उपमा तथा उपमा तथा उपमेय की परिकल्पना है। इसमें उपमा तथा उपमेय की परिकल्पना है। एक तो चंद्रशेखर जैसे होता है, चंद्रशेखर जिसके लल, च, माथे में चंद्रमा हो, तो उसको हम लोग रखते कहाँ, कर्मधारय में। नीलकमल, hindi में नीलकमल, नीला है जिसका कमल, तो नील इस टाइप से कहते हैं आपका। जैसे यहां पर क्या होता है, बहुत उपमा उसमें दिया जाता है। चंद्रबदन, ये शब्द जैसे आ गया चंद्रबदन, तो चंद्र के समान शीतल जिसका समीप में रहना हो या उसका बदन चंदा का जैसा सुंदर हो, चंद्रबदन बोलते हैं ना। तिलोत्तमा, तिल तिल करके सुंदरता, इतनी सुंदरता कि miss Aishwarya Rai miss world भी उसके सामने फेल हो, उसको बोलते हैं हम लोग तिलोत्तमा, तिल तिल सुंदर, उसका कोई पार्ट खराब नहीं, तो उसको बोलते हैं। अब गाली देंगे तो कैसे होगा, कुकुर मुहा, कुकुर के जैसन मुहा, मुंह तर कुकुर जैसन हो तो कुकुर मुहा। यहाँ पर घोड़ा मुहा, घोड़ मुहा, घोड़ा का जैसन मुंह है तुम्हारा तो घोड़ मुहा। सोना गात, मंजूर पुछिया, मंजूर पाखी का जैसा तुम्हारा पूछी है। हुड़क मुहा, हुड़का जैसा मुहा है। नील कमल, ठीक है, इस टाइप का, यानी कि hindi में जैसे बोलते हैं उपमा और उपमेय, इसी प्रकार से खोरठा में होता है कि किसी और एग्जाम्पल के साथ उसका जो शब्द है वो फिट बैठता है, तो वो कहाँ चला जाता है? कर्मधारय समास में। यानी कि यहाँ पर उपमानवाचक भी कह सकते हैं या समानाधिकरण भी इसको कह सकते हैं। विशेषण और विशेष्य होता है इसमें, और उपमा और उपमेय की परिकल्पना इसमें है। तो ये सारी कर्मधारय समास में आता है। अब आ जाता है आपके सामने द्विगु समास या संख्या समास कहते हैं। द्विगु समास इस समास है औरले मतलब होता है, इसको अगर तोड़ेंगे तो संख्या मिलेगा आपको, संख्या का टोवाइन मिलेगा, यानी कि संख्या मिलेगा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, इस टाइप की संख्या की परिकल्पना होगी। तो आप जान लीजिए वह समास कौन सा है, वह समास द्विगु समास है। कौन सा समास है? तो द्विगु समास है, गिनतीवाचक समास है। तो यहां पर हम लोग क्या कहते हैं, एक पैसा, माने एक पैसा, एक लगा हुआ है यहां पर तो वह गिनती है। दो टका के बराबर, अरे की दो टका के बराबर बात करे यार, तो दो लगल है तो वहां पर दो पैसा। पांच लोग के विचार, जिसको पंचायती बोलते हैं, और पंचायती रहा तब भी पांच लोगों का हित, पंचहित अगर रहा तो सत्तरवा बोलते हैं, सप्तऋषि, सप्त ऋषि अगर रहेगा तो सात तारों का समूह, तो वह क्या आ जाएगा? द्विगुवाचक। एक गोचक चीज, एक गोठक चीज, एक गोठिया, तो वह क्या आ जाएगा? द्विगु समास में। यानी कि जहां से आपको गिनती का टोवान मिलेगा तब जान लीजिए वह क्या है, द्विगु समास है, यानी कि गिनतीवाचक समास है। नेक्स्ट है असड़ैया, यानी कि द्वंद्व, और द्वंद्व का मतलब होता है झगड़ा। इसमें दोनों सब पद जो होता है वह आपस में बोलता है मैं प्रमुख, वो बोल देगा मैं प्रमुख, यानी कि दोनों का आपस में प्रमुखता के लिए अगर लड़ाई हो तो वह जान जाइए कि द्विगु द्वंद्व समास में है। इस समास दुइयो पद अड़सड़ रहा है। अड़सड़ मतलब अपने आप को प्रमुखता दिखाता है कि अरे हम तोर से प्रमुख हो और तू हमर से कम है। वो बोलता नहीं हम तोर से प्रमुख हो तो हमर से कम है, यानी कि दोनों अड़सड़ रहता है, कोई किसी को कम और बेसी में नहीं रहता। बोलता है हम ज्यादा, अगला बोलता है हम ज्यादा, तो वह होगा। काटा काटी, लोका लोकी, नूनू नूनी, कांखे कोरे, जोड़ा शब्द का इसमें जो है चलन होता है, इसी में हो जाता है माई बाप, भाई बहन, भाई बहन, लोटा डोरी, लोटा डोरी, हुड़का हुड़की, हुड़का हुड़की, इस टाइप के शब्द जो है यह आपके आ जाएंगे। कहाँ पर? तो आपका द्वंद्व समास में। तो यहाँ पर द्वंद्व समास में असड़िया जो है यह बहुत ही प्रमुख रोल अदा करता है। तो समास के लगभग सभी आपने पद देख लिए और समास में जो इम्पोर्टेंट है यह आप इस पूरे टॉपिक को पढ़ने के बाद आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पर प्रश्न भी आप लोगों के सामने बड़े ही आसान होते हैं, यहाँ पर सीधा साधी सा जवाब भी होगा और हंड्रेड परसेंट आप यहाँ पर सॉल्व कर पाएंगे। तो समास जो है यह आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है और यहाँ से बहुत आसानी से नंबर उठाया जा सकता है। जैसे कि अभी एक क्वेश्चन मैं आपके सामने रख रहा हूँ, बोनपेरवा में कौन सा समास है? बोनपेरवा, और मैं क्वेश्चन लिख के दूंगा, बोनपेरवा, बोनपेरवा में कौन सा समास है? आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, कौन सा समास है? समास है बोनपेरवा में। पहला ऑप्शन है क नंबर में तत्पुरुष, ख नंबर में आपका है कर्मधारय, ग में है द्विगु और घ में है द्वंद्व। अगर आप इस क्वेश्चन को या इस टॉपिक को पूरा अध्ययन कर लिए होंगे तो आपको इसका आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट और एक क्वेश्चन मैं दे रहता हूं, पांच फौरन। दो क्वेश्चन का आप लोग कमेंट पर जवाब देंगे। पांच फौरन, पांच फौरन कौन समास है? कौन समास है? क नंबर आपका द्वंद्व समास, ख नंबर द्विगु समास, घ नम-, ग नंबर तत्पुरुष समास और घ नंबर आपका कर्मधारय समास। तो इसमें कौन सा समास है? दोनों आप लोगों का कौन सा समास है? समास है। दोनों क्वेश्चन आप लोगों के लिए है और देखते हैं आप लोगों ने कितना समझा। अगर आप जल्द से जल्द कमेंट करेंगे तो आपको मैं जल्द से जल्द अगला वीडियो भी अपलोड कर दूंगा। धन्यवाद, जोहार। आशा करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे और ठीक से रहें, अपनी तैयारी को नया आयाम दें। धन्यवाद।